अब अब अपने क्योशन नमबर 15 के बारे में स्टेडी कर रहे हैं जो इस प्रकार से matrix A equals to cos alpha sin alpha minus sin alpha cos alpha A की power N equals to यह है A क्या है दनात्म को अब कि इसके लिए अपने इसको सिद्ध करेंगे कि matrix A यह रहे किये और A की power N यह होगी इसके लिए अपने क्या करेंगे पढ़ा होगा उसको तोब माइंड के लेकर आएंगे और गनीत नमद शिद्धान की साइथा से अपने से को सीद्ध करने के कोशिश करेंगे और उसी का यूज करेंगे तो आपने डीटेल से गनीत तो सबसे पहले अपनिया करते हैं एन इकोईस टू बन रखते हैं और फिर एन इकोईस टू पन के रखेंगे और के प्लस बन रखेंगे तो सबसे पहले अपनिया करते हैं इसको स्वाल करते हैं तो एन इकोईस टू बन रखने पर क्या जाएगा n equals to 1 रखने पर तो ये बन जाएगा a की पावर 1 equals to क्या जाएगा cos 1 रखेंगे तो alpha हो जाएगा cos alpha sin alpha minus sin alpha और यह जाएगा cos alpha next step में अपने क्या करेंगे n equals to k रखेंगे क्या रखेंगे n equals to k रखने पर तो ये बन जाएगा a की पावर k equals to cos k alpha sin k alpha minus sin k alpha और cos k alpha next step में अपने क्या करेंगे n equals to k plus 1 रखेंगे n equals to k plus 1 रखने पर तो ये बन जाएगा a की पावर k plus 1 equals to cos k plus 1 alpha और यह जाएगा minus sin और k plus 1 alpha इस प्रकास से अपन इसको फ्रूब करेंगे तो अपन k plus 1 को अपन क्या लिश सकते हैं? देखिए तो यहाँ पर एक त्रीक और भी है कि अपन जैसे k को k plus 1 a की पावर क्या है? k plus 1 है इसको अपन लिश सकते हैं a की पावर 1 और गुणा a की पावर k क्या लिश सकते हैं? आदार समान होने पर क्या होती है? जूरती है इसको भी लेकर के अपन multiply करके भी solve करेंगे तो भी यही value आएगी इसका मतलब अपन क्या कह सकते हैं? परिणाम के अनुसार अपन यह कह सकते हैं n बराबर k plus 1 के लिए सत्य है क्या लिखेंगे? आता है n बराबर k plus 1 के लिए सत्य है इसका मतलब कहने तो आगबन सिदान से सत्य होता है कि क्या सत्य होता है? सत्य अपन सिद्ध कर सकते हैं इसका मतलब क्या हो जाएगा? a की power n बराबर अपन लिख सकते हैं cos n अलफा minus sin n अलफा और sin n अलफा और cos n अलफा तो इस प्रकार से सभी प्रकर सिंख्याओं के लिए n के लिए क्या होगा? सत्य होगा क्या होगा? सत्य होगा तो अपन इसको prove कर सकते हैं तो गनित्य अगबन सिद्धान्त का यूज किया है तो आपको गनित्य अगबन सिद्धान्त के बारे में study की थी आपने 11th class के अंदर उसका थोड़ा सा ज्यान रखेंगे और इस question को prove करने की कोशिस करेंगे तो आपको study regular साथ में करते रहना है और एक बात और कहना चाहता हूँ है कि exercise 3 के जो विवीत प्रस्माला के अपने जो जो टोपिक पढ़ लिए उनसे समंधित जो exercise 3 के विवीत प्रस्माला के जो सवाल है वो आपको homework के अंदर करना है ताकि आपका practice होती रहेगी और आपने क्या सीखा है उसकी भी जानकारी होती रहेगी तो ये विवीत प्रस्माला के सारे सवाल आपको करने होमर के रूप में ताकि आप थोड़ा सा प्रियास करेंगे तो mathematics को समझना और यह आसान हो जाएगा और किसी question के अंदर doubt होता है तो आप उसको question mark लगा दें और आप message की through आप ये भी कह सकते हैं कि ये वाला question हमारे को नहीं आया आप message के अंदर डाल देना मैं उसको solve करके बता दूँगा लेकिन प्रियास आपको करना होगा ऐसा नहीं कि बीना प्रियास की आप डाल दो कि ये question हमारे को नहीं आ रहा है प्रियास करेंगे उसके बाद उसको डालेंगे अगर वास्ता में नहीं आ रहा है तो मैं आपको बताने कि पूरी कोशिश करूँगा धन्यवाद